आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ mango ice-cream की बहुत ज़्यादा easy और tasty recipe, जो कि आपको एकदम मार्केट जैसी लगेगी और वो भी घर के तीन इंग्रेडिएंट से बनेगी सिर्फ। और इसको बनाना बहुत आसान होगा, घर में सबको अच्छी लगेगी। और आपके घर में सबको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो इस ice cream की रेसिपी का सबसे पहला इंग्रेडिएंट होगा हमारा दूध। तो देखिए यहाँ पे मैंने कढ़ाई ले ली, इसमें हल्का सा पानी डाल दिया है, गैस ऑन कर दिया है। और पानी मैंने इसलिए डाला है जैसे कि हम इसमें दूध डालें तो वो नीचे लगे ना, क्योंकि हम इसे अच्छे से गाढ़ा करना है। और यहाँ पे मैंने दूध लिया है अपना आधा लीटर फुल क्रीम, आप नॉर्मल भी लेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है सारा। और ये ice cream आपके घर में सबको बहुत अच्छी लगेगी। और ये देखिए अब दूध मैंने ले लिया है, अब इसमें कुछ ऐड नहीं करना है, आपको इसको बॉईल करना है अच्छी तरीके से और इसको काफ़ी कम कर लेना है, जैसे इसको बिल्कुल वन थर्ड वन फोर्थ कर लेना है और एकदम खोए जैसा नहीं करना है, इसे थोड़ा सा कम रखना है बस। तो ये देखिए इसमें बॉईल आने लग गया है और इसमें चीनी डाल दी है मैंने, लगभग वन एंड हाफ कटोरी मैंने इसमें चीनी ऐड कर दी है। वैसे चम्मचों से पता नहीं लगेगा इसलिए मैंने आपको वो कटोरी के हिसाब से बता दिया। तो मैंने यहाँ पे एक कटोरी, मेरी कटोरी थोड़ी छोटे साइज़ की थी और एक हाफ, आप बड़ी कटोरी इस्तेमाल करें तो सिर्फ एक कटोरी डालिएगा, या फिर अपने मीठे के हिसाब से भी आप चीनी रख सकते हैं। तो इस सब कुछ को मिक्स करेंगे और इसके बाद हमें क्या करना है, इसको अच्छी तरीके से गाढ़ा करना है, पकाना है अपने दूध को। गर्मी बहुत तेज़ पड़ रही है और ऐसे में घर पे ice cream का ना होना बहुत दुख देता है, तो इस वजह से आप घर पे दो तीन इंग्रेडिएंट से बस ये टेस्टी ice cream बना सकते हैं। और ये पिघलेगी भी नहीं आपकी उतनी जल्दी जितनी हमारी बाहर की ice cream पिघल जाती है ना, क्योंकि इसमें हम दूध वगैरह का अच्छे से इस्तेमाल करेंगे तो ये थोड़ा कम ही पिघलेगी। और आपको मैं बता दूं, ये जो मैं इसको एकदम गाढ़ा कर रही हूँ, आप इसकी जगह कंडेंस्ड जो मिल्क होता है वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं और उससे अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे आपको। और ये देखिए बिल्कुल वैसा हो गया है, खोए से थोड़ा कम कंडेंस्ड मिल्क जैसा हो गया है। आप इसकी जगह कंडेंस्ड मिल्क इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आपके घर में है तो अभी अवेलेबल। इसको निकाल लेती हूँ मैं किसी भी एक बर्तन में। और आपके पास कंडेंस्ड मिल्क नहीं है तो आप ऐसे भी कर सकते हैं जैसे मैंने किया है। मैं आपको सबसे easy तरीका बताऊंगी ice cream बनाने का, जिससे कि हर कोई बना पाएगा। यहाँ पे तीन इंग्रेडिएंट लिए मैंने। यहाँ पे देखिए ये मैंने एक मैंगो लिया है, ये अपनी आ, मैंने वो ली है खोया जो बनाया था अभी, और ये मैंने सात दिन की जो अपनी मलाई थी वो इकट्ठी करी थी दूध के ऊपर जो आ जाती है नॉर्मल, वो ली है। आप इस मलाई की जगह चाहें तो वो भी ले सकते फ्रेश क्रीम, और फ्रेश क्रीम से और कंडेंस मिल्क से भी बहुत टेस्टी रिजल्ट्स मिलने वाले हैं, वरना आपके पास नहीं है तो आप ऐसे बनाइए। तो यहाँ पे सात दिन की मलाई इकट्ठी करी थी मैंने, आप कम की करेंगे तो भी चलेगा, तीन की दो की, मैंने थोड़ी ज़्यादा बनानी थी तो मैंने सात दिन की इकट्ठी करी थी। इसके बाद इसको क्या करना है, ऐसे मैंने आप जो भी पेपर वगैरह है वो ले सकते हैं। और यहाँ पे मैंने नॉर्मल जो कॉफ़ी वगैरह वाली मशीन होती है ना, मैंने वो ले लिया, जिससे कि सबके घर पे होगी ये, इससे भी बना सकते हैं आप। और यहाँ पे बर्फ़ का ठंडा पानी लिया है मैंने, जिससे कि मलाई घी ना छोड़ दे।
और फिर इसके बाद हम इसको चलाएँगे। तो इसको चलाना है जब तक इसको विप्ड विप्ड करना है। और ये घर की मलाई है तो ये ज़्यादा विप्ड नहीं होगी। अगर अगर आपकी मलाई में कम घी है, यानी कि गाय की मलाई है तो ये विप्ड हो जाएगी आसानी से। अगर मेरी वाली है, यानी कि मेरे भैंस की दूध की मलाई है तो ये अच्छे से विप्ड नहीं हो पाएगी। तो देखिए, ये हल्की सी इकट्ठी सी हो गई। तो इसके बाद ही मैंने इसमें अपना कंडेंस्ड जो मिल्क है कंडेंस्ड मैंने जो मिल्क बना के तैयार करा था, वो इसमें ऐड कर देना है। तो मैंने इसमें ऐड कर दिया है और अब इसको मिक्स करेंगे। इसको मिक्स करते हैं। तो ये जो भैंस के दूध वाली होती है ना, इसमें घी ज़्यादा होता है, इसलिए अच्छे से विप नहीं होगी, इसका घी निकलने लग जाता है। इस वजह से आपकी जैसे इकट्ठी सी हो जाए थोड़ी सी, थोड़ी देर चलाते रहिएगा, उसके बाद फिर इसमें ये ऐड कर दीजिएगा। तो इसको आप चलाते रहना है थोड़ा थोड़ा कंटिन्यूसली और इस, जब तक आप अपने आम को थोड़ा बारीक बारीक चॉप करके तैयार कर लीजिएगा। तो यहाँ पे मैं इसे थोड़ी देर चला रही हूँ और आप ये देख सकते हैं। इसको अच्छी तरीके से विप कर देना है, जैसे कि इसमें अच्छा खासा वॉल्यूम बन जाए हमारा ice cream जैसा। और ये देखिए, काफ़ी टाइम हो चुका है। अब ये देखिए आप, कितने अच्छे से बन चुकी है, अच्छे से विप्ड हो चुकी है, आप देख सकते हैं ना, इतना अच्छा वॉल्यूम बन गया है इसमें। और देखिए आप आप देख सकते हैं आपको इतनी देरी चलाना है, अच्छा खासा वॉल्यूम सा बन गया है इसमें। और बस फिर इसके बाद आपको इसको दो मिनट रोकना है और इसको ना ज़्यादा देर बाहर नहीं रखते, वरना ये ice cream अच्छे से नहीं बन पाती है। इस वजह से तुरंत उसके बाद मैं इसमें आम ऐड कर रही हूँ। यहाँ पे आप देखिए मैंने इसमें तुरंत आम ऐड कर दिया है, तो इसमें आम ऐड कर लेना है। उसके बाद आप देख सकते हैं कितने अच्छे से विप्ड हो चुकी है हमारी क्रीम। और मैंने आम बारीक बारीक काटा है जिससे कि इसी के साथ अच्छे से मिक्स हो जाएगा। अगर आप पीस के डालना चाहते हैं तो फिर कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे अब मैं अपना आम भी ऐड कर लेती हूँ। तो ये आम ऐड कर दिया है मैंने। तो यहाँ पे मैंने एक बड़ा आम लिया था, आप चाहें तो और ज़्यादा ले सकते हैं अगर आपको मैंगो का फ्लेवर और ज़्यादा चाहिए। और आप इस प्रोसेस में इसमें कलर भी ऐड कर सकते हैं, येलो कलर, क्योंकि मैंगो से उतना डार्क कलर नहीं आता है। मैं बिल्कुल घर की चीज़ों से बना रही हूँ, इसलिए मैं कुछ भी बाहर का इस्तेमाल नहीं करूँगी। तो मैंने वो कलर भी इस्तेमाल नहीं करा है, मैं लाइट कलर के साथ ही अपनी ice cream बना रही हूँ। जब घर में ही बना रहे हैं तो हेल्दी बनानी चाहिए ना, क्यों फालतू में कलर ऐड करना है। तो अब ये देखिए आप, इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेती हूँ मैं पाँच मिनट बस, जिससे कि ये सब अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए और दोबारा से सब कुछ विप्ड हो जाए। तो इसके बाद आपको कोई भी बर्तन ले लेना है, टिन केक जो भी आपके पास केक का बर्तन हो। यहाँ पे मैंने एक नॉर्मल स्टील का बर्तन लिया, सबके घर पे होते हैं ऐसे। और इसको क्या करना है आपको, इसमें बस अपना जो भी हमने तैयार करा था ना उसको डाल देना है। तो आप देख सकते हैं कि इसमें कितनी अच्छी खासी वॉल्यूम बन चुकी है। इसको सारे को डाल देना है इसमें और इसके बाद फिर इसको दो तीन बार अच्छी तरीके से हम टैप कर देंगे, जिसके अंदर, जिससे कि इसके अंदर की जो एयर है वो निकल जाए। और ये देखिए सारा मैंने निकाल देना है। इसके बाद इसको अच्छी तरीके से टैप करके इसके ऊपर एल्यूमिनियम फॉइल वगैरह से इसको कवर कर देना जैसे कि इसके ऊपर बर्फ़ ना जमे और हमारी जो ice cream है वो अच्छी तरीके से जम जाए। यहाँ पे मैंने अपना सारा निकाल लेना है अच्छी तरीके से। और ये ice cream जो है घर में सबको बहुत अच्छी लगेगी और हेल्दी भी होगी। इसके बाद देखिए इसको मैंने ऐसे कर दिया है प्लेन कर दिया है बिल्कुल। इसके बाद इसको टैप कर देंगे, जैसे कि एयर बबल्स ना रह जाए इसके अंदर, बस। और फिर इसके बाद इसको मैंने एल्यूमिनियम फॉइल से ढक के ऊपर से ढक्कन लगा दिया, जिससे कि इसके अंदर बर्फ़ बिल्कुल ना जाए और पानी बिल्कुल ना जाए। अब इसको जमा देते हैं पूरी रात के लिए, यानी कि लगभग छः से सात घंटों के लिए इसे आराम से जमाइएगा आप। और ज़्यादा हो सकता है तो और अच्छी बात है। और मैंने रात को जमा दी थी और ये सुबह मैंने निकाली तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा रिजल्ट है, कितनी अच्छी तरीके से जम चुकी है, बिल्कुल भी पिघल नहीं रही है। इसको निकाल लेते हैं अपनी बाउल्स में और सर्व कर देते हैं। तो आपको कौन से फ्लेवर की ice cream सबसे अच्छी लगती है और आप क्या चाहते हैं मैं अगली रेसिपी किस चीज़ के ऊपर लेके आऊँ, आप ये बात मुझे कमेंट सेक्शन में शेयर करिएगा। और ये देखिए हम अपनी ice cream को सर्व कर लेते हैं और कितनी मैंने मतलब अभी अभी तुरंत निकाली तो काफ़ी टाइट हो रही है और आप इसे दो मिनट छोड़ देंगे तो थोड़ी लूज़ हो जाएगी। ये देखिए ये आपकी यम्मी यम्मी ice cream बनके बिल्कुल तैयार हो चुकी है। और आपको mango ice-cream कैसी लगती है और अगर आपको मैंगो की और रेसिपीज़ चाहिए तो मुझे कमेंट करिएगा। मिलेंगे हम एक और ऐसी वीडियो में। आप मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए फटाफट से और सब्सक्राइब करिए चैनल को। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। जब तक के लिए आप सबको बाय बाय।